हाई आज हम कुछ स्कैच बनाएंगे एक गल का तो स्टार्ट करते हैं तो देखो मैं अभी रफ स्कैच बना रही हूँ आप भी ऐसी थोड़ा रफ रफ बनाएं अगर आपको ऐसे आईज और नोज बनाने में प्राबलम आती हो तो मेरी जो पहली वीडियोज हैं स्कैच वाली उनको जाकर देखें उनमें मैंने बताया है कि स्केल से की हेल्प से हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं आईज और नो उसमें कित चुटी चुटी बाते हैं जो स्कैच में धिहान रखो तो अच्छा बनता है अभी मैं जैसा स्कैच बना रही हूं बिगनर्स के लिए बना रही हूं जो आसानी से ड्रॉ कर सकें ठीक हैं तो आईज ड्रॉ करने के बाद रफ रफ हम बना लेंगे नोज आईब्रोज और ये पर पास अभी दूसरी पेंसिल नहीं है ठीक है यह फेस कट की लाइन बना रहे हूं मैं बैसे हम इसके हीर बनाएंगी तो यह लाइन देखेगी नहीं तो फिर भी रफली ड्रॉव कर ली है जिससे हम फेस को अच्छे से ड्रॉव कर सकें तो यह आईज पे हम डार्क कर देंग अच्छा तो मैं आपको कुछ बता दियो तो पहले पता है जब मैं चोटी थी न तो मेरी सिस्टर एक मैसे चोटी तो जब हम चोटी-चोटी क्लास में पड़ते थी तो वह मेरे से कहती थी कि दीदी ड्रोइंग बना वना मेरे लिए पहले न ऐसे ड्राइंग बनाने के लिए मिलती थी कॉंपटिशन होता था स्कूल में कि घर से ड्राइंग बना के लेके आना हम आपको प्राइज देंगे ऐसा कुछ हुआ करता था था तो ऐसा ही वह उसके स्कूल में भी होता था मेरे में भी होता था तो हम लोग बना के लेक कि हम लोग मैं और मेरी सिस्टर मेरी सिस्टर भी अच्छी ड्राइंग बनाती है तो कभी कबार मेरे से बोलती थी कि दीदी मेरे लिए भी ड्राइंग बना होना मेरा फेस बना होना तो मैं जब मेरे को आता नहीं था फेस बनाना नहीं आता था था बस नॉर्मली जैसे रही हूं और देखो यही बताते बताते हमारी ड्राइंग में हम हेर तक पहुंच गए हैं अब हेर बनाएंगे इदर देखो में कैसे हेर बना रही हूं और कैसे बनाने हैं जैसे हेर रियलिस्टिक लगें ठीक है देखते जाओ आगे उपर की साइड बाले हेर बना रहे हैं अभी हम और ये बनाएंगे हम रिवीन वो बाली ठीक है इसमें भी हम शेट कर देंगे जिसे दार्क लगे है ना उसके बाद अधर साइड में हेर बनाएंगे ऐसे बनाने हैं अच्छे लगे ये रियलिस्टिक लगे तो आप देखो स्लो करके देख लेना वीडियो में मैं जल्दी जल्दी बना रही हूं इसमें पर बहुत टाइम लगाता है ये बनाने में टाइम ही लगता है अगर आपको रियल दिखाने हैं तो ये बनाने में आपको लिप्स को भी डार कर रहे हैं हम ठीक है यहां पर यह आइस डार कर रहे हैं पैंसल से जो हमने पहले बनाया था तो रफ बनाया था अब इसको ठीक करेंगे हम तो इसे डार कर लेंगे जहां जहां से लाइट दिख रहा हूँ वहां से दोबारा पैंसल से डार कर लेंगे और द राइट की अच्छी सेप देखे उसके बाद नोस बनाएंगे नोस को डार करते हैं थोड़ा ब्लाइन कर देते हैं उंगली से ही कर दूंगे मैं क्योंकि यह रफ है ना लिप्स बना दिए इनको भी ठीक कर दो थोड़ा रियलस्टिक दिखाने के लिए और यह चिन पर हम टॉप को कुछ भी बना देंगे रफ ली कि मैंने टॉप का डिजाइन बना दिया है कुछ भी ठीक है उसके बाद आल्मुस्ट हमारा स्केच कम्प्लीट ही हो गया है अब आप देखिए यह रफ स्केच कैसा बना है और बिगनर्स के लिए यह अच्छा टुटोरियल है आप पहले ऐसा बनाएं फिर और अच्छा बनाने सीखें फिर और अच्छा बनाने सीखें ठीक है और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट सेयर कर देना सस्क्राइब जरूर कर देना प्लीज यार